हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल girls beauty में। अभी लॉकडाउन चल रहा है पूरे देश में और बाहर जाना भी मुश्किल है और पार्लर भी बंद है और जो हमेशा पार्लर जाते थे, वैक्स कराते थे, पार्लर का जो भी काम कराते थे उनको काफ़ी दिक्कतें आई है। तो उनसे हम कहना चाहूँगी कि आप बिल्कुल नहीं घबराइए, हम आप लोगों को बताएंगे कि घर पर कैसे वैक्स बनाना है। यदि आपके घर में वैक्स नहीं है और आप बाज़ार भी नहीं जा पा रहे हैं वैक्स लाने तो कोई बात नहीं है, जो घर में है और जो आपके किचन में यूज होता है उसी से हम बनाएंगे वैक्स। तो बनाना हम वैक्स स्टार्ट करते हैं, उससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि सबसे पहले मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले। तो हम वैक्स बनाना स्टार्ट करते हैं। वैक्स बनाने के लिए आधा कटोरी हम चीनी लेंगे और एलोवेरा, क्योंकि हम एलोवेरा वैक्स बनाएंगे, थोड़ा पानी लेंगे और आधा नींबू। अब एलोवेरा का पल्प को हम निकालेंगे चाकू के हेल्प से। यदि आपके पास एलोवेरा का पौधा नहीं है तो कोई बात नहीं, आपके घर में कोई भी एलोवेरा जेल है तो वो ले सकते हैं। एलोवेरा में विटामिन्स और मिनरल्स का खजाना है, इसीलिए स्किन के लिए बहुत ही अच्छा होता है। waxing का अनचाहे बाल हटाने का सबसे अच्छा प्रोसेस माना जाता है। थोड़ा तो दर्द होता है लेकिन फिर भी सुंदर और साफ स्किन सभी को अच्छा लगता है। और वैक्स कराने के बाद यदि दाना निकल आता है तो घबराइए नहीं, कोई अच्छा सा मॉइस्चराइज़र या नारियल का तेल या बर्फ़ का पानी आप उस पर लगा सकते हैं। अब वैक्स बनाना हम स्टार्ट करते हैं। गैस ऑन करेंगे और मोटा परत वाला बर्तन लेंगे और उसमें एलोवेरा और चीनी डालेंगे। एलोवेरा का पल्स को मिक्सी के जार में हम दो मिनट चला देंगे ताकि थोड़ा जेल जैसा हो जाए और थोड़ा पानी लेकर धोकर डाल देंगे। यानी आधा कटोरी चीनी लिए हैं तो आधा कटोरी पानी भी लेंगे। अब आधा नींबू का रस निकाल के डाल दिए हैं, बीज निकाल लिए हैं नींबू का रस से। अब इसी तरह हम चलाते रहेंगे, इसे छोड़ना नहीं है। यदि हम चलाना छोड़ देंगे तो नीचे चीनी बैठ जाएगा और वैक्स जल जाएगा, इसीलिए हम चलाते रहेंगे जब तक चीनी अच्छा से मिल ना जाए। और इसी तरह चलाते रहेंगे। और देखिए गैस का फ्लेम हम कम कर देंगे। देखिए इसमें उबाल आने लगा है, झाग बन गया और कलर भी चेंज हो गया है।
दो मिनट और चलाना है। दिखने से ही पता चल जाएगा कि अब चाशनी गाढ़ा हो गया है। इस तरह से चेक करेंगे, तार बन गया है, यानी हमारा वैक्स बनकर तैयार है। थोड़ा ठंडा होने के बाद दूसरे बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है, बिल्कुल मार्केट जैसा वैक्स बनकर तैयार है। अब कैसे यूज करना है, आपको यहाँ Wax करना है तो बताएंगे। अच्छे से पहले हम साफ़ कर लें जहाँ Wax करना है, और कोई भी सूखा पाउडर थोड़ा लगाना है, चम्मच के सहायता से Wax लगाना है। Wax ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए और जिस डायरेक्शन में बाल है उसी डायरेक्शन में Wax लगाना है। यदि आपके पास Wax पट्टी नहीं है तो कोई भी जीन्स का कपड़ा साफ करके आप Wax पट्टी बना सकते हैं और पट्टी पर मसाज करते हुए थपथपाना है। इसी तरह दो तीन मिनट हम मसाज करेंगे। थपथपाते हुए मसाज करके नीचे से झटके से उखाड़ना है। देखिए बाल उखड़ गया है, बाल दिख रहा है। अब हम पैर का बाल हटाएंगे। हाथ से ज़्यादा पैर में बाल होता है, यहाँ हम Wax पट्टी से यूज करेंगे, जो मार्केट में Wax पट्टी मिलती है। और इसी तरह मसाज करेंगे, थपथपाते हुए मसाज करेंगे दो तीन मिनट मसाज करके फिर झटके से हमको इसे भी उखाड़ना है। देखिए कितना अच्छा से हुआ है Wax. और बचा हुआ Wax को किसी टाइट कंटेनर में हम रख देंगे, ये ख़राब नहीं होगा। इसको आप जब चाहें यूज कर सकते हैं। तो था ना कितना अच्छा घर पर ही Wax बनाना आसान है, पार्लर जाए बिना आप घर पर Wax बना सकते हैं और घर पर ही रहें, लॉकडाउन का पालन करें। तो हम फिर मिलेंगे नई वीडियो लेके। अब हम थ्रेडिंग के लिए लेके आए, आप खुद पर भी थ्रेडिंग कर सकते हैं बिना सीखे। तो इसी तरह मेरे वीडियो देखते रहिए और दोस्तों से शेयर कीजिए व्हाट्सएप, फेसबुक, टेलीग्राम पर। तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स।